हेलो फ्रेंड, अगर आप भी हॉस्टल की वायरिंग करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले यहाँ पर तीन टू वे स्विच ले लेना है। तो हॉस्टल की वायरिंग करने के लिए तीन टू वे स्विच में तीन टर्मिनल होते हैं, एक दो तीन टर्मिनल होते हैं और इसका कनेक्शन समझ लेते हैं। इसके लिए एक वन वे स्विच का भी जरूरत पड़ेगा जिसमें दो टर्मिनल होते हैं। यहाँ पर सबसे पहले टू वे स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से लेकर एक वायर आएंगे, दूसरे वाले टू वे स्विच के ऊपर वाले पॉइंट पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ से एक वायर लेके आएंगे, ब्लू लेकर आएंगे, तो यहाँ पर जो हमारा वन वे स्विच है उसके आउटपुट पे कनेक्ट कर देंगे। अब जो है पहले वाले टू वे स्विच के नीचे वाले पॉइंट से एक टर्मिनल से लेकर एक वायर आएंगे, नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे और उसके बाद वन वे स्विच के इनपुट पे कनेक्ट कर देंगे एक वायर। तो इस तरह जो है हॉस्पिटल की वायरिंग होती है। और यहाँ से बीच वाला जो टर्मिनल हमारा बच जाता है टू वे स्विच के, इसमें से एक फेस वायर होल्डर में चला जाएगा और एक वायर पहले वाले स्विच से होल्डर में चला जाएगा। न्यूट्रल हमारा जो कॉमन होता है तो यहाँ से तो पहला स्विच जैसे ऑन करेंगे तो हमारा तीनों bulb एक साथ ऑन हो जाएगा। तो देखिए तीनों bulb हमारे एक साथ ऑन हो गया। अब यहाँ से हम इसे बंद कर देंगे। अब तीनों bulb को हम अलग-अलग ऑन ऑफ करेंगे। तो यहाँ से ऑन हो गया, उसके बाद यहाँ से भी ऑन हो गया और यहाँ से भी अलग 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 स्विच से अलग अलग। आप इसे बेड के पास लगा सकते हैं, अलग अलग रूम में लगा सकते हैं। तो अब यहाँ से जो है हम एक एक bulb को अलग अलग स्विच से बंद भी कर सकते हैं। अगर सारे bulb को एक साथ हमें ऑन ऑफ करना है तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं और ऑफ, ऑफ कर दे सकते हैं यहाँ से।